पंजाबी अभी नेता गुगू गिल अब पंजाब सरकार और पंजाब पुलिस द्वारा सुरू किये गए नश्या विरोधी अभ्यान में सामिल हो गए हैं उन्होंने एक वीडियो जारी कर लोगों से पंजाब सरकार के नशा विरोधी अभ्यान से जुनने का अग्रया किया है। उन्होंने कहा कि हर नशा बुरा है, नशे ने हर घर को बरबाद कर दिया है। गुगुगिल ने कहा कि चिट्टे के नशे ने पंजाब की बेटियों और बेहनों के रंगीन चुन्यों को सफेद कर दिया है इस लट्थ से बचना बहुत जरूरी है लेकिन कोई भी सरकार या पुलिस ऐसी लड़ाई अकेले नहीं लड़ सकती जब तक की जनता उनके साथ ना हो उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे पुलिस और सरकार का सहयोग करें ताकि बच्चों को नशे से बचाया जा सके अभी नेता गुगुगिल ने कहा कि पंजाब के हर सरकारी अस्पताल में इलाज मुफ्त होता है वहाँ कोई भी जाकर अपना या अपने परिजनों का इलाज करा सकता है उन्होंने नशा विरोधी मुही में पुलिस द्वारा दिये गए योगदान के लिए स्री मुक्त सर साहिप का धन्यवाद किया बहुत ही सतकार योग सार यान सत्षियकाल जी महत्वाद आपना गुगुगिल दोस्तों आज कल साधे सीम साभ सरदार पगवान सिंग जी मान ते साधे डीजीपी साभ इनने मिलके एक महें में शुरू कीती हुई है नश्यां दे खलाफ जो के बहुत ही अच्छी गाला है कोई भी नश्या क्यों न होगे आप आउनों माड़ा या खांगे लेकिन चिट्टे दा नश्या ऐसा है ऐसाधे बच्चांदे बेचे जीने करांदे कर तबाह कर दते है साधियां तियां पैनादियां रंगलियां चुनियां चिट्टियां कर दतियां इसने इस तो बच्चना बहुत जरूरी है कोई भी सरकार या पुलीस कल्या इस तरह दी लड़ाई नी लड़ सकती जिननाचर अवाम दा साथ ना होगे तां आओ सारे या पाउना दा साथ दीए तां जो इस तरह दी नशे तो बचाया जा सके अपने बच्चानो इक गल होगे कोई भी अपना या अपने रिष्टेदार दा अलाज उत्थे जाके करवा सकता है मैं शुकर गुजारां साथ जिले शीरी मुक्तसर साथ दी पुलीस दा जिनना ने वग चड़के इस काम दे विचे हिस्सा पाया और अपनी सेवा बाख खुबी नवा रही है बहुत बहुत शुक्रिया हो नादा मालक खोश रखे तू अनुशा रहानो सब शेकार पंजाबी अभी नेतक गुगु गिला पंजाब सरकार और पंजाब पुलीस द्वारा सुरू किये गए नशा विरोधी अभ्यान में सामिल हो गए हैं उन्होंने एक वीडियो जारी कर लोगों से पंजाब सरकार के नशा विरोधी अभ्यान से जुनने का अग्रय किया है उन्होंने कहा कि हर नशा बुरा है नशे ने हर घर को बरबाद कर दिया है गुगु गिल ने कहा कि चिट्टे के नशे ने पंजाब की बेटियों और बहनों के रंगीन चुन्यों को सफेद कर दिया है। इस लट से बचना बहुत जरूरी है लेकिन कोई भी सरकार या पुलिस ऐसी लड़ाई अकेले नहीं लड़ सकती जब तक की जनता उनके साथ ना हो। उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे पुलिस और सरकार का सहयोग करें ताकि बच्चों को नशे से बचाया जा सके। अभी नेता गुगोगिल ने कहा कि पंजाब के हर सरकारी अस्पताल में इलाज मुफ्त होता है। वहां कोई भी जाकर अपना या अपने परिजनों का इलाज करा सकता है। उन्होंने न आज काल साधे सीएम साब सरदार पगवान सिंग जी मान ते साधे डीजीपी साब इनने मिलके एक महें में शुरू कीती हुई है नशेयां दे खलाफ जो के बहुत ही अच्छी गाल है। कोई भी नशा क्यों ना होए आप आउनों माड़ा या खांगे। लेकन चिट्टे द बहुत जरूरी है। कोई भी सरकार या पुलीस कल्यां इस तरह दी लड़ाई नहीं लड़ सकती। जिननाचर अवाम दा साथ ना होए। तां आओ सारे या पाउना दा साथ देगे। तां जो इस तरह दी नशे तो बचाया जा सके अपने बच्चानों। एक गल होर। हर सर कर गुजारां साथ जिले शीरी मुक्तसर साथ दी पुलीस दा। जिननाचर ने वड़ चड़के इस कामदे विचे हिस्सा पाया और अपनी सेवा बाख खूबी नवा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया हुना दा। मालक खोश रखे तो अनुप सारे आनों। सब कर दो दो कर दोता क्योंकोश अनुट करते हैं, कर दो कि अनुप सारे आनों। से कामदे हिस्सा प्रभ मालक खोगे विचे हिस्सा आन सारे प्रोबीक्या है।